Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। यूपी टेट 2019 की डेट के संबंध में एक हमारी न्यूज़ निकल कर आई है कि यूपी टेट जो परीक्षा है वो जनवरी में होगी, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। मेन आपका इस न्यूज़ में यह है कि अधिकारी ने बताया है कि कब आएगी तारीख, तो ये जो है यहाँ पर नया है न्यूज़ में। तो चलिए बात करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कितने लोग ने जो है वो आवेदन किया था, यानी कि रजिस्ट्रेशन कराया था उसके संबंध में, और यहाँ पर तारीख लिखी है 26 दिसंबर 2019। बात करते हैं न्यूज़ के अंतर्गत, तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की नई तारीख यूपी टेट 2019 एग्जाम की जो डेट है वो दो दिनों में जारी कर दी जाएगी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने एनडीटीवी को बताया है कि आयोग अभी परीक्षा की नई तारीख पर विचार कर रहा है। तारीख तय होते ही सरकार से परमिशन ली जाएगी और आने वाले दो दिनों में परीक्षा यूपी टेट एग्जाम की नई तारीख जारी कर दी जाएगी। तो सभी लोग का जो प्रश्न था वो यहाँ से क्लियर हो गया होगा। और उन्होंने कहा है कि दिसंबर का महीना खत्म होने वाला है, ऐसे में इस साल यूपीटीईटी परीक्षा नहीं हो सकेगी, जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब यह परीक्षा अगले साल जनवरी में आयोजित की जाएगी। बता दें कि सीएए और एनआरसी को लेकर हो रहे विरोध के चलते यूपी के कई शहरों में इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई थी, जिसके चलते यूपी टेट के उम्मीदवार अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे। ऐसे में 22 दिसंबर को होने वाली जो यूपी टेट परीक्षा है उसको स्थगित कर दिया गया था। तो आपको यहाँ से इंफॉर्मेशन मिल रही है। अब देखते हैं क्या ये जो न्यूज़ में कहा जा रहा है वो होता है कि नहीं। आगे आने वाले दो दिनों में क्या डेट जो है वो घोषित की जाती है वो तो आपको आने वाले समय में ही पता चलेगा। तो यही था हमारी आज की न्यूज़ में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.